Hello everyone, you are watching serial siyapaa, जहां पे मिलती है शो से जुड़ी अमेजिंग जानकारी। आज रात के एपिसोड में दिखाया जाएगा अभीरा Arman से कहता है तुम पैसे रखो, तभी वो हेल्प कर पाएगी क्रिश की स्टार्ट करने में कार और सारी चीज़ें। रोहित देखता है अपने टी शर्ट को और तभी वो शॉक हो जाता है रूही की पिक किसी और के साथ। तभी वो क्रश करता है वो पिक्चर और उसके साइड में फेंक देता है। रूही वहाँ आती है, अपने कपड़े कबर्ड में रखती है और वो पूछती है क्या हुआ, तुम ठीक हो? वो शांत रहता है। वो कहती है कि तुम कल से बहुत चुप चुप हो। तभी वो कहता है कि हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ और ये अच्छा है कि मेरी वाइफ मुझे नोटिस कर रही है, और वो चला जाता है। Arman यहाँ पर सोते सोते खांसता है और उठ जाता है। वो थोड़ा पानी पीता है। तभी वो देखता है कि अभीरा वहाँ नहीं है। वो उसे कॉल करता है। अभीरा कहती है कि मैं क्रिश की ड्राइविंग प्रैक्टिस में हेल्प कर रही हूँ। क्रिश कहता है सॉरी, मैं ऑलरेडी टेस्ट में दो बार फेल हो चुका हूँ, इसलिए मुझे अब टेस्ट क्लियर करना है। वो पूछती है तुम ठीक हो? वो कहता है कि नहीं, डैड मुझ पर बहुत ज़्यादा गुस्सा होंगे। Arman दोनों के लिए अपसेट है। तभी वो कहता है कि मैं फैमिली को बता दूंगा। अभीरा कहती है कि अरे I am sure कि तुम टेस्ट ज़रूर पास करोगे। क्रिश कहता है कि हाँ, नानी सा को पता है इसके बारे में, और अभीरा कहती है, और तभी वो कहती है कार रोको। वो पीछे बैठ जाती है और कहती है कि मैं गार्ड से छिप जाऊंगी, दादी तुम्हें नहीं डांटेंगी। वो कहता है कि हाँ, ये फैमिली तुम्हारे साथ बहुत ज़्यादा रूड है ना, इवन मेरे साथ भी। मुझे समझ नहीं आता कि मैं तुमसे क्यों बात कर रहा हूँ। Arman कहता है कि मुझे पुलिस को रिपोर्ट करनी होगी, अभीरा मेरे साथ टकरा जाती है और गिर जाएगी। तभी वो क्लिक करता है उसकी पिक और कहता है कि ये पिक्चर मैं पुलिस को दिखाऊंगा जब तुम भागोगी। वो कहती है कि don't try to be my husband. तो वो कहता है कि मैं तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी हूँ और तुम मेरी। वो कहती है कि हाँ, ऐसा क्यों लगता है कि जैसे तुमने मेरी वजह से अपना प्यार खो दिया है, वो चिट वाली लड़की, इसीलिए मेरी तरफ तुम इतना गुस्सा करते हो। और रूही इन दोनों को देखती है। रोहित यहाँ पर पिक्चर को क्लियर करने की कोशिश करता है। वो कहता है कि जो लड़के का फ़ोटो है वो क्लियर नहीं है। तभी उसको एक हार्ट मिलता है जिस पर पेपर में ए और आर लिखा होता है। Arman को यहाँ पर आंसर नहीं मिलता, वो चला जाता है। रोहित रोता है और वो सोचता है कि उस लड़के का नाम ए से क्यों है। Arman कहता है ये स्टोरी ख़त्म हो चुकी है, end of this topic please. तभी वो रिटर्न होता है, देखता है रूही। रूही यहाँ पर रोती है और वो सैड हो जाता है। इधर रूही रोहित के साथ टकराती है और वो कहती है सॉरी, मेरा फ़ोन तुम्हारी वजह से टूट गया, मैं ठीक करवा दूंगी। वो कहता है कि I understand your feeling, तुम गिल्टी मत फील करो, वैसे भी मैं यहाँ पर किसी और चीज़ के लिए आया था। वो कहती है कि कोई भी मुझे नहीं समझ सकता और वो उसे रोकता है। वो कहता है कि मैं यहाँ पर हैबिचुअल हूँ तुम्हारा हाथ पकड़ने के लिए, लेकिन हाँ मैं तुम्हारा फ्रेंड बतौर हूँ, तुम्हारे को जज नहीं करूँगा। आई प्रॉमिस तुम मेरे साथ अपने सीक्रेट्स बता सकती हो, मुझसे कुछ मत छुपाओ, मुझे सच बताओ या फिर मेरा पेशेंस जो है वो ख़त्म हो जाएगा। वो कहती है कि तुम्हें सच जानना है, ठीक है। Arman और मैं एक दूसरे से प्यार करते थे, अब बताओ क्या तुम समझ सकते हो? Dadi उसको बुलाती हैं, Dadi Arman का नाम चिल्लाती हैं, Arman और अभीरा भी आते हैं, हर कोई वहाँ पर आता है। Dadi कहती हैं Arman से कि तू और Ruhi अभी के अभी मेरे घर से निकल जा। Ruhi यहाँ पर बहुत रोती है। Dadi उन दोनों को हाथ पकड़ कर घसीटते हुए बाहर निकाल देती हैं और Ruhi जैसे ही कुछ बोलना चाहती है वो उसे थप्पड़ मारती हैं, वो चिल्लाती हैं, उसके मुंह पर दरवाज़ा बंद कर देती हैं। Ruhi इमेजिन करती है ये सब कुछ ख़त्म हो गया। तभी पता चलता है कि ये सिर्फ उसका सपना था, रियलिटी नहीं। तभी वो कहती है मेरे पास कोई सीक्रेट नहीं है और वो चली जाती है। रोहित कहता है कि तुम्हें चांस देना है अपने रिलेशनशिप को या नहीं। वो रोती है और कहती है कि I think मैं तुम्हारे साथ अपने सीक्रेट शेयर नहीं कर सकती और वो चली जाती है। इधर दिखाया जाएगा कि अभीरा कहती है कि तुम अपना पेन मेरे साथ शेयर कर सकती हो। Ruhi कहती है कि क्यों, तुम मेरी क्या सिस्टर हो? अभीरा कहती है यस, भगवान ने मुझे तुम्हें इसीलिए भेजा है और सॉरी मैंने तुम्हारे साथ उस दिन इतनी बदतमीज़ी करी। Ruhi कहती है इट्स ओके। अभीरा कहती है कि रोहित और तुम्हारी फ़ाइट हुई है। Ruhi कहती है कि नहीं, मैं तुम्हारे ऊपर कोई नज़र नहीं रखती। इधर अभीरा कहती है कि मैं सिर्फ तुम्हारी हेल्प करना चाहती हूँ क्योंकि कोई भी इस घर में हम दोनों की परवाह नहीं करता। अभीरा इधर दिखाया जाएगा कि वो जाती है, Arman उसे टिकट देता है और कहता है कि हम लोग न्यूजीलैंड जा रहे हैं हनीमून के लिए। अभीरा उसे देखती है। रोहित कहता है कि हमें कल ही निकलना होगा। अभीरा कहती है कि लेकिन मुझे पढ़ना है, आप लोग अकेले जाओ। रोहित कहता है कि नहीं, मुझे भी अभी नहीं जाना। Ruhi कहती है कि लेकिन हम पहले दादू को डॉक्टर के यहाँ ले जाएंगे। यही सारी बातें होती हैं और इधर दिखाया जाएगा कि Dadi कहती हैं Arman से कि इंटरनेशनल रोमिंग सिम कार्ड तुम खरीद लेना और मैं एजेंट से बात करूंगी। रोहित कहता है कि लेकिन आप कहना क्या चाहते हैं? रोहित कहता है Ruhi, Ruhi से मैं बोल रहा हूँ। Ruhi कहती है कि हाँ मुझे शॉपिंग करनी है ट्रिप के लिए, हम चलें। रोहित उसे देखता है। Arman यहाँ पर बैग पैक करता है। अभीरा बैठ कर के पढ़ाई कर रही है। Arman कहता है कि तुम पैकिंग कब करोगे? अभीरा कहती है बाद में। वो कहता है कि बाद में कब? कल हमारी फ़्लाइट है। वो कहती है कि अभी बहुत टाइम पड़ा है। वो कहता है कि तुम्हारे साथ प्रॉब्लम क्या है? वो आर्ग्यू करती है और वो कहता है कि तुम यहाँ पर कुछ भी ढंग से नहीं करती हो। वो बात करते करते सूटकेस लगाने की कोशिश करता है लेकिन वो नहीं लगा पाता। तभी अभीरा आती है, उछल कर बैग पर बैठ जाती है। वो कहता है अरे ऐसे ही टूट जाएगा, लेकिन अभीरा जिप को धीरे धीरे लगाती है और वो बैग पैक कर देती है। और Ruhi यहाँ पर रोहित का बैग पैक करने की कोशिश करती है और उसे देखती है और ये दोनों एक दूसरे के साथ में एकदम बात नहीं कर रहे हैं और दोनों के बीच की सिचुएशन थोड़ी सी ऑकवर्ड है। यही सब दिखाया जाएगा शो के अपकमिंग ट्रैक में। देखना होगा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग कि आखिर आप यहाँ पर हनीमून पर कौन सा नया रायता फैलता है। फिलहाल तो ऐसी मज़ेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें।